नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे YouTube चैनल में। दोस्तों, वास्तुशास्त्र का हमारे जीवन में गहरा प्रभाव पड़ता है। कौन सी चीज़ कहाँ रखनी है, घर में किन चीज़ों को नहीं रखना चाहिए, या फिर घर का निर्माण किस तरह होना चाहिए, यह सभी चीज़ें वास्तुशास्त्र में बताई गई हैं। दोस्तों, कई बार घर के अंदर ऐसी चीज़ें लगी रहती हैं जो अशुभता व नकारात्मकता का प्रतीक होती हैं, जिससे न केवल परिवार की सुख शांति खत्म होती है, बल्कि धन संबंधित समस्याओं का भी सामना करना पड़ता है। दोस्तों, वास्तुशास्त्र में घर से जुड़े सभी कार्यों को करने के तरीके बताए गए हैं। आज के इस वीडियो में हम आपको कुछ ऐसी चीज़ों के बारे में बताने जा रहे हैं जिनका घर में होना कई समस्याओं का सामना करना पड़ सकता है और आपको वास्तु दोष लग सकता है। ऐसी चीज़ें नकारात्मक ऊर्जा के साथ-साथ धन की हा-, हानि का कारण भी बन सकती हैं। तो कौन सी वो चीज़ें हैं, आइए जान लेते हैं। लेकिन उससे पहले दोस्तों, आप हमारे इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। अब चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। दोस्तों, नंबर एक, नल से टपकता हुआ पानी। वास्तुशास्त्र के अनुसार पानी धन का प्रतिनिधित्व करता है। अक्सर देखने को मिलता है कि कुछ लोगों के घरों में नल से पानी टपकता रहता है और साथ ही घर की दीवारों में भी नमी रहती है, जो वास्तु में अच्छा नहीं माना जाता है। जिस घर में ऐसी स्थिति रहती है वहाँ माता लक्ष्मी का वास नहीं होता है, जिसकी वजह से परिवार के सदस्यों को आर्थिक समस्या का सामना करना पड़ता है। इसलिए दोस्तों, घर के नलों का हमेशा सही रखना आपके लिए ज़रूरी है और दीवारों पर किसी प्रकार की नमी ना हो, इस बात का भी आप लोगों को ध्यान रखना चाहिए। दोस्तों, नंबर दो, घर में पड़े टूटे बर्तन। घर में पड़े टूटे बर्तन व टूटे कांच राहु का प्रतीक माने जाते हैं, जो मानसिक पीड़ा व आर्थिक नुकसान करते हैं। साथ ही घर में किसी दीवार पर दरारें भी देखने को मिल जाती हैं। ये सभी चीज़ें वास्तु दोष का कारण बनती हैं।
इसलिए घर में अगर टूटे बर्तन व टूटे हुए कांच रखे हों तो उनको तुरंत घर से बाहर निकाल देना चाहिए और घर की दीवारों पर दरारें हैं तो उनको सही करवा लेना चाहिए। ऐसा करने से घर का वास्तु दोष दूर हो जाता है और जीवन में तरक्की आ जाती है। दोस्तों, नंबर तीन, घर में पक्षी का घोंसला होना। वास्तुशास्त्र के अनुसार घर में अक्सर छत या फिर किसी कोने पर पक्षी का घोंसला दिख जाता है, जो वास्तु के अनुसार गरीबी को आमंत्रित करता है। अगर किसी पक्षी का अंडा टूट जाए तो यह निकट भविष्य में आर्थिक चुनौतियों का कारण बन सकता है। ऐसे में कबूतर या अन्य पक्षी का घर में घोंसला नहीं होना चाहिए। दोस्तों, अगर ये घोंसला घर की चार दीवारी के बाहर हो तो इससे कोई परेशानी नहीं होती है, लेकिन अगर ये घर के अंदर है तो आप इसे तुरंत बाहर कर दें। दोस्तों, नंबर चार है, वित्तीय स्थिति को प्रभावित करती हैं ये चीज़ें। जाला व कबाड़ भी घर में नकारात्मक ऊर्जा का सबसे बड़ा स्रोत माना जाता है। जिन घरों में हर रोज़ साफ सफाई रहती है वहाँ माँ लक्ष्मी का वास होता है। घर में अगर कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो मरम्मत की मांग करती हैं तो उनको सही करवा लें या उन्हें घर के बाहर कूड़ेदान में फेंक दें। साथ ही मकड़ी के जाले को भी तुरंत हटा दें। माना जाता है कि जाला न सिर्फ वित्तीय स्थिति को प्रभावित करता है बल्कि किसी भी कार्य या गतिविधि को भी रोकता है। इसलिए कबाड़ और जाले को हमेशा हटाते रहना चाहिए। और दोस्तों, लास्ट पॉइंट और नंबर पाँच है, शनि का प्रभाव बढ़ाती हैं ये चीज़ें। वास्तुशास्त्र के अनुसार फटे जूते चप्पल का संबंध शनि से माना जाता है। फटा हुआ जूता घर में रखने से शनि के नकारात्मक प्रभाव का प्रकोप बढ़ता है। वहीं बंद घड़ी घर की प्रगति को रोकने की सूचक है। इसको घर में रखने से धन की हानि होती है। अगर आपके घर में बंद पड़ी घड़ी है या फिर फटे हुए जूते चप्पल रखे हुए हैं तो उनको घर से बाहर ज़रूर कर दें। ऐसा करने से वास्तु दोष के साथ साथ शनि दोष से भी आपको मुक्ति मिल सकती है।
तो दोस्तों, ये था आज का हमारा वीडियो। वीडियो में दी गई जानकारी वास्तुशास्त्र पर आधारित है। ये यूट्यूब चैनल इसकी पुष्टि नहीं करता है। इसे अमल में लाने से पहले आप इस क्षेत्र के किसी विशेषज्ञ से सलाह मशविरा अवश्य ले लें। आज के लिए बस इतना ही। मैं मिलता हूं अगले वीडियो में, तब तक के लिए good bye and thanks for watching my video.